सरगी करवा चौथ व्रत का महत्वपूर्ण हिस्सा है, जो सास द्वारा अपनी बहू को दी जाती है और इसे सूर्योदय से पहले ग्रहण किया जाता है। सरगी में शामिल किए जाने वाले खाद्य पदार्थ पोषक और ऊर्जा देने वाले होने चाहिए, ताकि दिन भर निर्जला व्रत के दौरान शरीर में ऊर्जा बनी रहे। सरगी में शामिल किए जाने वाले खाद्य पदार्थ सीडो एट सूखे मेवे, बादाम, काजू, अखरोट, किशमिश आदि मेवे ऊर्जा और पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं, जो दिन भर शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। दो, फलों का सेवन। ताज़े फल जैसे सेब, केला, अनार, पपीता आदि खाएं। ये शरीर को हाइड्रेट रखते हैं और दिन भर ताजगी बनाए रख। श्रृंगार करें। व्रत के दौरान सुहागिन स्त्रियां अपनी पूरी श्रृंगार करती हैं, जैसे कि लाल या पारंपरिक परिधान पहनना, मेहंदी लगाना, चूड़ियां पहनना और अन्य सुहाग की वस्तुएं धारण करना। इसे सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। करवा पूजन की तैयारी करें। दोपहर में करवा चौथ की पूजा की तैयारी करें। एक मिट्टी का करवा घड़ा लें और उसमें जल भरें। करवा चौथ की कथा सुनने के लिए पूजन स्थल को सजाएं और करवा, दीपक, रोली, चावल, फल, मिठाई और अन्य पूजन सामग्री एकत्रित करें। करवा चौथ व्रत कथा सुनें। चंद्रमा निकलने से पहले सभी व्रती महिलाएं एकत्रित होकर करवा चौथ व्रत की कथा सुनती हैं। इससे व्रत का फल और भी बढ़ जाता है। चंद्रमा का पूजन करें। रात को चंद्रमा के उदय होने पर उसकी पूजा की जाती है। छलनी से चंद्रमा को देखती हैं और फिर पति के दर्शन करती हैं। इसके बाद पति के हाथ से जल ग्रहण कर व्रत का पारण करती हैं। व्रत तोड़ें। पारण। चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद पति के हाथ से पानी और मिठाई खाकर व्रत का समापन करें। इसके बाद सामान्य भोजन ग्रहण करें। करवा चौथ व्रत की यह विधि पति पत्नी के बीच प्रेम और विश्वास को बढ़ाती है तथा उनके जीवन को सुख समृद्धि से भर देती है।